Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, motorcycle backfire एक ऐसा प्रॉब्लम है जो कि किसी भी सेगमेंट के किसी भी सीसी के Bike में हो सकता है और इसे कभी भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसके वजह से Bike के इंजन का हेल्थ, इंजन का लाइफ और इंजन के पार्ट्स को बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है। तो आगे इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि Motorcycle Backfire क्या होता है, कब होता है, किस वजह से होता है और सबसे ज़रूरी कि इससे इंजन को क्या नुकसान हो सकता है। तो वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। अब फ्रेंड देखिए, सिंपल सी बात यह है कि किसी भी गाड़ी का इंजन हो, उसके बेहतर परफॉर्मेंस के लिए ये ज़रूरी होता है कि कंप्लीट और क्लीन जो कंबसन प्रोसेस है वो इंजन के सिलेंडर के अंदर में ही हो। आसान लफ्ज़ों में कहना हो तो देखिए, इंजन को Power प्रोड्यूस करने के लिए जो हवा और Petrol का मिश्रण इंजन के कंबशन चैम्बर के अंदर में आ रहा है, तो कंबशन स्ट्रोक के टाइम पे ये जरूरी होता है कि पूरा का पूरा हवा और Petrol का मिश्रण जल जाए, तभी इंजन बेहतर Power प्रोड्यूस कर पाता है और तभी हमें अपनी गाड़ी से बेहतर Mileage मिल पाता है। लेकिन कई बार अलग-अलग कारणों से क्या होता है कि कंबशन स्ट्रोक कंप्लीट और क्लीन नहीं हो पाता है और कुछ ना कुछ अनबर्न्ड फ्यूल यानी कि बिना जला हुआ Petrol रह ही जाता है। अब देखिए दिक्कत कहाँ पे शुरू होने लगता है। मैं आपको बता दूं कि नेक्स्ट स्ट्रोक होता है exhaust स्ट्रोक, और इस टाइम पे क्या होता है कि जो exhaust गैसेस है, जो धुआं है, वो exhaust वाल्व से बाहर निकलने लगती है और उसी के साथ ही जो अनबर्न्ड फ्यूल है, जो बिना जला हुआ Petrol है, वो भी बाहर निकल जाता है। अब मोस्टली क्या होता है कि हमारे Bike का जो Silencer है, तो Silencer का जो exhaust का पाइप है और जो exhaust यानी कि जो Silencer है वो बहुत ज़्यादा गर्म होता है और जब ये बिना जला हुआ Petrol exhaust पाइप और Silencer से होके गुजर रहा होता है तो इनके गर्मी के वजह से, इनके हीट के वजह से क्या होता है कि जो फ्यूल है, जो Petrol है, वो या तो पाइप में या तो Silencer पे आके वहाँ पे जल जाता है, वहाँ पे विस्फोट होता है, वहाँ पे कंबशन हो जाता है। और इस वजह से आप कई बार गौर करोगे कि जैसे ही आप अपने Bike के इंजन को स्टार्ट करते हो या फिर जब आप अपने Bike को एक्सेलरेट कर रहे होते हो, स्पीड बढ़ा रहे होते हो, या फिर अचानक जब डी एक्सेलरेट कर रहे होते हो, स्पीड कम कर रहे होते हो, तो आपको अपने Bike का जो exhaust का पाइप है या फिर Silencer से बहुत ही लाउड, बहुत ही तेज बैंगिंग का, पॉपिंग का, किसी चीज़ के फटने का, विस्फोट का आवाज़ आता है। बेसिकली ये वो Petrol होता है जो कि इंजन के अंदर में नहीं जला और बाहर आके पाइप में या जो Silencer है, जो exhaust सिस्टम है, वहाँ पे आके जल गया है और उसे हम कहते हैं Engine Backfire या फिर Motorcycle Backfire. अब देखिए, ये जो Motorcycle Backfire है वो कई अलग-अलग कारणों से होता है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। और बहुत हद तक इसका मेन रीज़न ये होता है कि देखिए, Engine को Power प्रोड्यूस करने के लिए जो हवा और Petrol आ रहा है तो उसका रेशियो बहुत ज़्यादा मैटर करता है। अगर Air fuel का रेशियो बहुत ही ज़्यादा लीन हो जाए, यानी कि हवा ज़्यादा आए Petrol कम आए, या बहुत रिच हो जाए यानी कि हवा कम आए और Petrol ज़्यादा आए, इस तरह के सूरतों में क्या होता है कि जो कंबसन स्ट्रोक है वो सही से नहीं हो पाता है और अनबर्न जो Petrol है वो रह ही जाता है। साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा कि Petrol Engine के लिए बेस्ट ये होता है कि जो ideal stoichiometric air fuel ratio है वो होता है 14.7:1, यानी कि एक केजी Petrol को जलाने के लिए कम से कम 14.7 केजी जो हवा है वो होना चाहिए और इसे केजी में ही दर्शाया जाता है। अब कभी-कभी क्या होता है कि बहुत लीन हो जाए, बहुत रिच हो जाए, Petrol सही से जला नहीं, कुछ Petrol बच गया, आगे आके exhaust में जल जाता है। और देखिए ये क्यों हो रहा है, यानी कि टू लीन या टू रिच क्यों हो जा रहा है, इसके लिए जो रीज़न है वो है कार्बोरेटर, या फिर अगर Bike में ईसीयू दिया गया है तो ईसीयू यानी कि Engine कंट्रोल यूनिट। अगर कार्बोरेटर खराब हो जाए, सही से अपने फंक्शन को परफॉर्म नहीं कर पाए या जाम हो जाए, कोई भी रीज़न हो, तो फिर क्या होता है कि सही मात्रा में जो हवा और Petrol का मिश्रण है वो नहीं हो पाता है। कई बार जो ईसीयू है, जो Engine कंट्रोल यूनिट है, उसका मैपिंग गड़बड़ा जाए, वो सही से जज नहीं कर पाए कि कितना Petrol भेजना है, कितना हवा जाना चाहिए, तो भी ये जो रिच है, जो लीन है, ये वाला प्रॉब्लम आने लगता है। तो अगर आपकी गाड़ी में जो Motorcycle Backfire का प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको कार्बोरेटर या फिर ईसीयू दिया गया तो ईसीयू को चेक कराना जरूरी है। अब देखिए, कई बार ये भी होता है कि बहुत सारे लोग अपने शौक के लिए क्या करते हैं कि जो exhaust सिस्टम है, जो Silencer है, उसे चेंज कर देते हैं। तो अगर आप बहुत ही छोटा exhaust लगा दोगे तो भी Motorcycle Backfire का प्रॉब्लम देखने को मिलता है। कुछ ऐसे आफ्टर मार्केट exhaust होते हैं जिनकी वजह से क्या होता है कि वो आपके गाड़ी के Engine के साथ कंपैटिबल नहीं होते हैं, तो भी backfire का प्रॉब्लम देखने को मिलता है। और कई बार जो exhaust का पाइप है अगर वो ढीला हो जाए तो भी Motorcycle का जो backfire का प्रॉब्लम है वो देखने को मिलता है। कई बार रीज़न जो होता है वो होता है स्पार्क प्लग। अगर स्पार्क प्लग सही से काम नहीं करे या स्पार्क प्लग से जो स्पार्क निकलने का जो टाइमिंग है वो गड़बड़ हो जाए, सही टाइम पे नहीं निकल पाए, तो भी कंबशन सही से नहीं होता और अनबर्न जो Petrol है वो रह जाता है। और कई बार तो अगर Petrol आप गलत क्वालिटी का डला लो या जो हम डुप्लीकेट Petrol बोलो या जो मिलावट वाला Petrol होता है अगर वो डला लो तो, तो भी क्या होता है कि जो backfire का प्रॉब्लम है वो सब देखने को मिलता है। तो फ्रेंड्स, ये सारे कारण होते हैं जिसके वजह से किसी एक Motorcycle में backfire का प्रॉब्लम जो है वो क्रिएट हो सकता है। अब ये किस तरह से आपके Bike के इंजन को और बाकी के सिस्टम को नुकसान पहुंचाता है, इसे बताने से पहले मैं आपको फिलहाल अभी कार से जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताने वाला हूं।
अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपके पास कार है और आप अपने कार के लिए 100% जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स चाहते हो तो इसमें आपकी हेल्प करेगा Boodmo dot com. Boodmo dot com online spare parts के एक्सपर्ट है और यहां से आप इंडियन कंपनीज के साथ साथ जितनी भी विदेशी कंपनी की कार्स है उनके भी 100% जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स आसानी से ऑर्डर कर सकते हो। इंटरफेस बहुत ही आसान है, जस्ट आपको अपने कार की manufacturing company, model, year, variant को डालना है। उसके बाद आप अपने कार के मॉडल के हिसाब से 100% जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स आसानी से यहाँ पे सर्च कर सकते हो। साथ ही आपको यहाँ पे अपने कार के मॉडल के हिसाब से OEM कैटलॉग भी देखने को मिल जाएगा। कार के हर एक सेक्शन के लिए, जैसे कि इंजन, ट्रांसमिशन, स्टीयरिंग और बाकी के सभी सेक्शन के लिए अलग-अलग कैटलॉग आपको देखने को मिल जाएगा। उस कैटलॉग में उस सेक्शन के सारे पार्ट्स का आपको डिटेल देखने को मिलेगा। पार्ट का नाम, पार्ट का नंबर, पार्ट का डिस्क्रिप्शन, वो पार्ट कितना लगेगा, ये सब आप यहाँ पे देख सकते हो। साथ ही आप हर एक पार्ट की अपने कार के साथ कंपैटिबिलिटी को भी चेक कर सकते हो और अगर पार्ट आपके कार के साथ कंपैटिबल हो जाए तो फिर आप उसे आसानी से यहां से ऑर्डर कर सकते हो। यहां पे आपको 10 दिन का रिटर्न पॉलिसी भी देखने को मिल जाएगा। तो Boodmo डॉट कॉम के ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो प्लीज आप Boodmo डॉट कॉम पे जाए और वहां से अपने कार के लिए स्पेयर पार्ट्स को जरूर से ऑर्डर करें।
चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि किस तरह से Motorcycle Backfire जो इंजन है और बाकी के सिस्टम के लिए नुकसानदायक है। तो देखिए मैं आपको बताने वाला हूं कि देखिए जब भी किसी Motorcycle में जो Motorcycle Backfire है, जो Engine Backfire है, अगर वो प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है तो सीधा सीधे जो इम्पैक्ट होता है वो होता है हीटिंग का इशू आने लगता है। यानी कि आपके जो Bike का इंजन है प्लस जो पूरा कंप्लीट exhaust सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा गर्म होने लगता है, overheating का इशू होने लगता है। और आपको मैंने पिछले कई वीडियोस में बता ही दिया है कि किसी भी इंजन के लिए, सिर्फ Bike नहीं किसी भी गाड़ी का इंजन हो, अगर overheating का प्रॉब्लम आ रहा है तो उससे जो Bike के इंजन के पार्ट्स है उनका जो काम करने का तरीका है, जो फंक्शन है, जो परफॉर्मेंस है, उसमें इम्पैक्ट पड़ता है। साथ ही overheating के वजह से जो Bike के इंजन के पार्ट्स है उनका लाइफ भी कम हो जाता है। तो overheating को रोकना बहुत ज़रूरी है, यानी कि backfire को रोकना इस केस में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पे कि देखिए अगर backfiring लगातार चलते रहता है तो यानी इसका मतलब सिंपल ये हो गया कि आपकी Bike के जो इंजन के अंदर में जो Petrol जल रहा है और उससे जो भी एनर्जी रिलीज हो रहा है, तो सही मायने में जितना Petrol जल रहा है और उससे जितना Power मिलना चाहिए वो Power नहीं मिल पाता है, Power का लॉस होता है, Petrol वेस्ट होता है। और आज के टाइम पे जब Petrol इतना ज़्यादा महंगा है तो एक एक बूंद का भी जो Petrol है उसका कीमत बहुत ही ज़्यादा है, यानी कि सीधा सीधी इम्पैक्ट जो Motorcycle Backfire है उसका आपकी गाड़ी के Mileage के साथ भी होता है, Mileage ड्रॉप होने लगता है। साथ ही ये भी प्रॉब्लम देखने को मिलता है कि अचानक से जो पिकअप है उसमें ड्रॉप हो जाता है। आप एक्सेलेरेटर लेने की कोशिश करते हो तो जितना आप एक्सेलरेशन ले रहे हो उतना तेज़ी से गाड़ी आगे की तरफ नहीं भागती है। तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट समझना कि ये सारे प्रॉब्लम आते हैं backfire के वजह से, इसलिए अगर आपकी गाड़ी में ये प्रॉब्लम हो रहा है तो आपको इसे ज़रूर से ठीक करा लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में इतना ही है। उम्मीद है कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.